कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में सभी की सभी जो जानकारी है वो शैक्षिक और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस YouTube Channel में प्राप्त किसी भी जानकारी को वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या तो व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए।
जय हिंद दोस्तों, Wazirx Cryptocurrency एक्सचेंज के ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट की तरफ से प्लस Wazirx के फाउंडर निश्चल शेट्टी जी की तरफ से एक पॉजिटिव रिस्पांस हमारे सामने आता है कि हम 24 तारीख को एक बड़ा अपडेट देने वाले हैं Crypto एंड INR balance के बारे में, और हो सकता है कि विड्रावल्स का तारीख भी अनाउंसमेंट कर दे कि एक्सचेंज के अंदर कौन सी तारीख से कितना विड्रावल शुरू हो, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी सारे यूजर्स का पैसा फंसा हुआ है। एक्सचेंज लास्ट 36 से 37 दिनों से बंद पड़ा हुआ है, यूजर्स यहाँ पे Crypto एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं, Crypto को विड्रावल्स भी नहीं कर पा रहे हैं। तो उसी के बारे में बात करेंगे कि क्या अनाउंसमेंट आया है, डिटेल में बात करेंगे। बट वीडियो शुरू करने से पहले इस वीडियो को लाइक्स कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर कोई भी बंदा इस वीडियो को देखेगा तो उसे पता चलना चाहिए कि सही में लास्ट 36 से 37 दिनों से यूजर्स का पैसा फंसा हुआ है। तो कम से कम यहाँ पर 1000 लाइक्स इस वीडियो को चाहिए, इस वीडियो को शेयर भी कर देना। दोस्तों, Wazirx इंडिया का बिटकॉइन एक्सचेंज, ये इसका ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है। अब यहाँ पर इसने लिखा है 5 घंटे पहले, मतलब कि हम वीडियो बना रहे हैं, शायद इस ट्वीट को 8-9 घंटा हो गया है। लिखा है INR and Crypto next steps. अब यहाँ पर साफ-साफ लिखा है कि INR एंड Crypto जो है वो नेक्स्ट स्टेप्स है, मतलब या तो ये लोग INR बैलेंस के बारे में बताएंगे कि Wazirx के पास कितना बैलेंस है और Crypto का बैलेंस भी जारी कर सकते हैं। अगर ये दोनों बात जारी कर देंगे तो ये भी पता चल जाएगा कि हमें विड्रावल्स कितना मिलेगा, तो प्लस इसको भी ऐड कीजिएगा, INR withdrawals and Crypto withdrawals से वो शुरू हो सकता है, क्योंकि बैलेंस हमें पता चल जाएगा कि Wazirx के पास कितना पैसा पड़ा हुआ है। यही तो हम काफ़ी दिनों से चाहते थे कि भाई Wazirx बताओ INR कितना है आपके पास और Crypto कितना है, क्योंकि ट्रांसपेरेंसी होना ज़रूरी है, यूजर्स को नहीं मालूम कि आपके पास कितना एसेट हैक होने के बाद पड़ा हुआ है। यहाँ पर यह भी कहा है कि हम समझते हैं क्लैरिटी देना बनता है, हमारा नेक्स्ट स्टेप है INR and Crypto। टीम फाइनलाइज कर रही है और साथ ही साथ ये भी बताया है कि ये जो स्टेप है उसका डाटा हम शेयर करेंगे टुमारो। ये जो स्टेप हम लेने जा रहे हैं उसका डाटा टुमारो, मतलब कि 23 तारीख से लेकर 24 तारीख, जो कि आज 23 तो हो चुका है, तो 23 से लेकर 24 के बीच में हमारे सामने कोई अपडेट ही निकल के आ सकता है। अब यहाँ पर मैं ये कहना चाहता हूँ, इस टीम को अगर ये वीडियो देख रही है, कोई लोग भी देख रहे हैं, तो फिर ऐसा मत करना, कोई बहाना मत बनाना कि हम अभी भी काम कर रहे हैं, थोड़ा टाइमिंग दे दो, या तो फिर पोल वोल का चक्कर हमारे सामने मत रखना। सीधा बताना कि कितना बैलेंस है, INR में कितना बैलेंस है, Crypto के अंदर आपके पास कितना बैलेंस है और यूजर्स का विड्रॉल कब शुरू होगा, सीधा और सिंपल आप लोगों को बताना है, ठीक है। यही हम चाहते हैं और यही उम्मीद लगा के हम बैठे हुए हैं। नेक्स्ट, निश्चल शेट्टी जी भी कहते हैं कि हम अगेन कुछ ऐसे आइडिया लगा रहे हैं कि अगेन यहाँ पर ये एक्सचेंज के अंदर हैक हुआ है, हैक का इम्पैक्ट पड़ा है, यूज़र्स नेगेटिव सोच रहे हैं, तो इस नेगेटिव सोच को किस तरीके से हमें पॉजिटिव करना चाहिए उसके बारे में कुछ आइडियाज़ लगा रहे हैं। मतलब कि अगेन हम एक्सचेंज का वैल्यू क्रिएट करना चाहते हैं, नया वैल्यू बनाना चाहते हैं। हर एक बंदा यही चाहे कि Wazirx अच्छा है, लोगों के दिमाग में कैसे वैल्यू डाला जाए Wazirx के बारे में, उसके लिए लोग काम कर रहे हैं। साथ साथ उसने ये भी कहा है कि अब हम क्लैरिटी देंगे I N R in crypto के बारे में, हमारा फर्स्ट स्टेप है वो, वो रहेगा, जो कि काफ़ी दिनों से हम यही तो चाहते थे। फिर यहाँ पर यह भी कहा है कि सभी लोगों का अगर सपोर्ट रहता है तो यहाँ पर हम जल्दी से जल्दी नया वैल्यू क्रिएट कर पाएंगे और ये जो फंड से हैक हुआ है, हमारे ऊपर नेगेटिव असर हुआ है, उसे हम दूर भी कर सकेंगे। क्योंकि ये जो फंड्स हैक हुआ है उससे भी ज़्यादा कैसे रिकवर किया जाए, मतलब फंड्स जो हैक हुआ है उसका वैल्यू जो है उससे भी ज़्यादा कैसे रिकवर किया जाए, या तो फंड्स को क्रिएट किया जाए, फंड्स को बनाया जाए। ये अगर हम कर देंगे तो एक्सचेंज का वैल्यू अगेन बन जाएगा और नए तरीके से एक्सचेंज का वैल्यू है वो हम क्रिएट कर पाएंगे। प्लस यहाँ पर वही कहा है कि बस हमें इसमें थोड़ा टाइम तो लगता ही है, इसके अंदर वर्किंग चल रहा है और इसको हमारा जो काम है हम लीगली भी कर रहे हैं, बाउंड्री प्रोग्राम के अंदर भी कर रहे हैं। इस अटैक का जो इम्पैक्ट पड़ा हुआ है उससे कैसे हम पॉजिटिव करें, क्योंकि अटैक लग गया तो हर एक बंदा Wazirx को चोर भी कह रहा है, नेगेटिव भी कह रहा है। मैं भी कह रहा हूँ कि भाई अभी तो हमारे साथ ये धोखा ही कर रहा है, पॉन्जी स्कीम की तरह, एम एल एम पॉन्जी स्कीम की तरह तारीख पे तारीख, मतलब हम तारीख पे तारीख का वेट कर रहे हैं, क्योंकि ये लोग तारीख नहीं दे, दे रहे हैं। हर एक दो दिन में कुछ नया हमारे सामने रख देते हैं, बट हमारे कोई काम की चीज़ नहीं होती है। तो फिर यही लोग सोचेंगे, नेगेटिव सोचेंगे। अगर Wazirx को पॉजिटिव करना है तो इसे विड्रॉ देना पड़ेगा। विड्रॉ देंगे तो तुरंत पॉजिटिव हो जाएगा, लोग पॉजिटिव सोचना शुरू कर देंगे, क्योंकि पैसा वापस दे देंगे तो फिर लोग पॉजिटिव शायद सोचेंगे और पूरा का पूरा अगर फंड्स यूजर्स को वापस मिल जाएगा तो काफ़ी हद तक लोग वो पॉजिटिव सोचेंगे। तो ये था अब तक का अपडेट जो कि इन लोगों ने अनाउंसमेंट कर दिया है कि तेईस से लेकर चौबीस तारीख के बीच में कुछ अनाउंसमेंट आएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, क्या डाटा निकल के आता है वो हम देखेंगे और हम यही उम्मीद करेंगे कि विड्रावल्स के बारे में कोई हमें डेट बता दे और यहाँ पर विड्रावल्स को शुरू किया जाए। हो सकता है ट्रेडिंग को भी साथ ही साथ शुरू किया जाए। ठीक है, लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना ना भूलें, मिस ना करें, बटन दबा दीजिएगा, मिस ना करें।